One U I seven update को लेकर एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है वो सामने निकल के आ रही है, जिसके बारे में आज की इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं। और स्पेशली ये वाली जो वीडियो है ना वो होने वाली है Samsung Galaxy S twenty three ultra smartphone के बारे में। इस डिवाइस के अंदर आपको ये वाला जो अपडेट है वो कब तक देखने को मिलेगा, सो वीडियो को एंड तक वॉच करते रहिए। वीडियो आपको ये पसंद आती है तो लाइक कर सकते हो और चैनल पे आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना। जैसे इंडिया में अपडेट आएगा वीडियो आपको सबसे पहले हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। सो तरुण वट्स इन्होंने एक आर्टिकल है वो शेयर किया है अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर, जहां पर आप लोग देख सकते हो काफी सारे बग्स है ना वो अभी का जो इंटरनल बीटा है उसके अंदर हमें देखने को मिल रहे हैं। सो बीटा अपडेट है वो आने की जो प्रोबेबिलिटी है ना वो काफी कम है। अगर आप लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि अपडेट है ना वो आपको नवंबर मंथ के अंदर मिल जाएगा तो ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि जो सैमसंग ने टाइमलाइन है वो बताई थी कि दिसंबर मंथ के अंदर अपडेट है वो रोल आउट किया जाएगा सैमसंग की एस ट्वेंटी फोर सीरीज के लिए। सो उसी के लिए सबसे पहले अपडेट है ना वो आपको दिसंबर के या तो मिड में या फिर एंड में देखने को मिलेगा। बीच में ये वाली न्यूज आ रही थी कि वन you आई सेवन का जो बीटा अपडेट है वो आपको इसी नवंबर मंथ के स्टार्टिंग में देखने को मिल जाएगा। सो वो वाली जो न्यूज है ना वो अब यहाँ पर कैंसिल हो चुकी है, क्योंकि अपडेट है ना वो इतना जल्दी है वो नहीं आने वाला है। काफी सारे बग्स है ना वो यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और ये वाली जो इन्फॉर्मेशन आती है ना वो यहाँ पर इंटरनल निकल के आती है। मैं आप लोगों से बात करूं कब तक अपडेट है वो आ सकता है S twenty three ultra smartphone के लिए, तो पहले तो गाइस अपडेट है वो दिसंबर की एंडिंग में एस ट्वेंटी फोर सीरीज के लिए मिलेगा। सो आपको वेट करना है जनवरी मंथ का, फिफ्टीन जनवरी से पहले पहले अपडेट है वो यहाँ पर रोल आउट किया जाएगा सैमसंग की S twenty three complete lineup के लिए, जिसके अंदर आपको S twenty three ultra smartphone है उसका भी नेम देखने को मिल जाता है। अपडेट के अंदर गाइस आपको काफी सारे नए फीचर्स हैं वो तो देखने को मिलते ही हैं, और रिसेंटली ये वाला जो कंट्रोल सेंटर है ना वो भी यहाँ पर चेंज हो चुका है। अब ये वाला जो लुक है ना वो आपको ना मिलकर इसका एक और नया लुक है वो आ चुका है, और वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। गाइस ये वाला जो लुक है ना वो आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से देखने को मिलने वाला है। अब इसकी जो डिजाइन है वो पुराने वाले कंट्रोल सेंटर से चेंज है, तो हो सकता है क्योंकि सैमसंग ने एक वीडियो है ना वो शेयर करी थी और उसके अंदर हमें ये वाली चीज पता चल रही थी कि सैमसंग की तरफ से इस पर कस्टमाइजेबल कंट्रोल सेंटर है उसका ऑप्शन आने वाला है, तो हो सकता है ये वाला कंट्रोल सेंटर है उसको भी हम लोग यहाँ पर कन्वर्ट करके कुछ इस प्रकार का कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पर बना पाए। बाकी इस कंट्रोल सेंटर और जितने भी जो नए फीचर्स है ना जो कि रिसेंटली सैमसंग की तरफ से सामने निकल के आए हैं, जैसे कि नए वाले आइकन्स जो कि आपको इस अपडेट के अंदर मिलेंगे, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने कंप्लीट वीडियो बना दी है कौन कौन से आपको नए फीचर्स मिलेंगे, तो आई बटन पर कंप्लीट वीडियो है, वीडियो को आप लोग यहाँ पर वॉच कर लेना। बाकी आप लोग इस टाइप के आइकन्स है वो अपने फोन के अंदर फ्री में इंस्टॉल करना चाहते हो तो इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दी है, लिंक आपको जस्ट ऊपर आई बटन पे दिखाई दे जाएगी, वॉच कर लेना। अगर आपके कोई डाउट है, सजेशन है, नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम चैनल है उसको जरूर से ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। सो गाइस मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।